Hi guys and welcome to sonii world. तो फ्रेंड आज मैं आपके लाई हूँ कि रात में ऐसा क्या करें जिससे कि आपके बाल बहुत ही ज़्यादा लंबे, घने और मजबूत हो जाएं। और अगर आपके बाल बहुत ही ज़्यादा झड़ते हैं तो आपके बालों का झड़ना भी बिल्कुल बंद हो जाए। फ्रेंड हम सभी चाहते हैं कि हमारे बाल बहुत ही ज़्यादा लंबे हो, घने हो, साथ ही साथ हमारे बाल बिल्कुल भी ना झड़ें। तो आज की रेमेडी उनके लिए है जो कि लंबे बाल चाहते हैं, घने बाल चाहते हैं और साथ ही साथ उनके पास ज़्यादा टाइम नहीं है मेरे डीआईवाई हेयर ऑयल तैयार करने का, बनाने का, जो कि बहुत ही ज़्यादा इजी है। मैंने चार से पाँच ऑयल लिए हैं और उस पर मैंने कुछ ऐसा डाला है जो कि आपके बालों को बहुत ही ज़्यादा हेल्दी बनाता है, सॉफ्ट बनाता है और बहुत ही ज़्यादा लंबा बनाता है। तो फ्रेंड जल्दी से स्टार्ट करते हैं कि बालों को लंबा करने के ऐसे कौन से घरेलू उपाय हैं, नुस्खे हैं, तरीके हैं जिससे कि हम अपने बालों को लंबा, घना और मजबूत कर सकते हैं, साथ ही साथ बालों को झड़ने से भी रोक सकते हैं। सो, जल्दी से स्टार्ट करते हैं friend video. So let's get started. Friend सबसे पहले हमको चाहिए कोकोनट ऑयल। कोकोनट आप ऑयल जो भी लें वो हंड्रेड परसेंट प्योर हो और ऑर्गेनिक हो और अनरिफाइंड हो, क्योंकि सबसे ज़्यादा अच्छा होता है अनरिफाइंड कोकोनट ऑयल। ये कोल्ड प्रेस्ड होता है, हमेशा आप कोल्ड प्रेस्ड ही लें। तो यहाँ पे हम लेंगे one tablespoon coconut oil. Friend coconut oil हमारे बालों को बहुत ही ज़्यादा लंबा करता है, घना करता है, हमारे hair growth को स्टिमुलेट करता है। साथ ही साथ अगर आपको स्प्लिट एंड की प्रॉब्लम है, अगर आपके बाल बहुत ही ज़्यादा फ्रीजी हैं, ड्राई हैं, तो बहुत ही अच्छे से बालों को मॉइस्चराइज और नरिश भी करता है। फिर हम ले लेंगे एक चम्मच कोकोनट ऑयल। और जो फ्रेंड सेकेंड ऑयल है वो है castor oil. Friend castor oil हमारे बाल में ग्रोथ लाता है, साथ ही साथ आप हमारे बालों में वॉल्यूम लाता है, यानी कि पतले से पतले बालों को भी मोटा, घना और मजबूत बनाता है। बालों में वॉल्यूम लाता है, बालों को मोटा बनाता है, बहुत ही ज़्यादा अच्छा होता है, हमारे बालों को लंबा करता है, घना करता है। तो हम यहाँ पे डालेंगे वन टीस्पून कैस्टर ऑयल। और फ्रेंड हमारा थर्ड ऑयल है vitamin E oil. Vitamin E oil भी बालों को लंबा घना करने के लिए बहुत ही अच्छा होता है, साथ ही साथ हमारे बालों को नरिश भी करता है। अगर आपके बाल बहुत ही ज़्यादा उलझते हैं, टूटते हैं बीच में से, तो ये बालों को बहुत ही ज़्यादा मजबूत बनाता है, घना बनाता है और बालों में नरिश भी करता है बालों को। और फ्रेंड आप इसमें एक टीस्पून डाल सकते हैं। अगर आपके पास विटामिन ई ऑयल नहीं है तो आप बादाम का तेल या विटामिन ई की कैप्सूल एक से दो अपनी बालों की लेंथ के अकॉर्डिंग इसे डाल सकते हैं। और जो फ्रेंड हमारा फोर्थ ऑयल है वो है आर्गन ऑयल ऑफ मोरक्को। अगर आपके बाल बहुत ही ज़्यादा ड्राई हो गए हैं, फ्रीजी हो गए हैं, डैमेज हो गए हैं, साथ ही साथ ही आपके बालों डैमेज बालों को रिपेयर भी करता है। बहुत ज़्यादा ड्राई बाल हैं, स्पेशली उनके लिए जिनके बाल बहुत ही ज़्यादा ड्राई हो चुके हैं या उन्होंने कोई भी केमिकल ट्रीटमेंट करवाई है, लाइक आपने कलरिंग करवाई है, स्मूथनिंग है, स्ट्रेटनिंग, उनके लिए ऑयल बहुत ही ज़्यादा अच्छा है, क्योंकि मुझे ये सैलून वालों ने ही बताया था, क्योंकि मैं बहुत एज अ सीरम की तरह भी लगाती हूँ, एज अ ऑयल की तरह भी लगाती हूँ। सीरम की तरह जब भी आपके बाल आप हेयर वॉश करें, टावल ड्राइड हेयर हो, तो उसके बाद आप थोड़ा सा लें, दो से तीन आप इसकी बूंदें लें और बालों में अच्छे से लगाएं। ये बालों में एक तो डीपली पेनिट्रेट हो जाता है और साथ ही साथ बहुत ही लाइट होता है, ऐसा लगता ही नहीं है कि आपने कोई ऑयल लगाया है। तो ये भी बहुत ही ज़्यादा अच्छा है। अगर आपके बाल ड्राई हैं, डैमेज हैं, बहुत ही ज़्यादा रूखे सूखे बेजान हैं, ये बालों को मॉइस्चर मॉइस्चराइज करता है, साथ ही साथ बालों को स्मूथ करता है, बहुत ही ज़्यादा चमकदार बनाता है और डैमेज बालों को रिपेयर भी करता है। तो यहाँ पे हम डालेंगे वन टीस्पून ही आर्गन ऑयल। फ्रेंड, जो हमारा नेक्स्ट ऑयल है वो है extra virgin olive oil cold pressed. आप कोई भी ऑयल लें, चाहे आप कोकोनट ऑयल लें, आलमंड ऑयल लें, तो हमेशा वो कोल्ड प्रेस्ड और एक्स्ट्रा वर्जिन होना चाहिए, क्योंकि ये सबसे ज़्यादा प्योर होता है। तो हम इसमें डाल लेंगे one teaspoon extra virgin olive oil. और फ्रेंड, लास्ट में हम डालेंगे इसमें रोज़मेरी एसेंशियल ऑयल। आपको किसी भी ये शॉप से मिल जाएगा, नहीं मिलता तो ऑनलाइन तो मिल ही जाएगा। फ्रेंड, रोज़मेरी हमारे बालों को बहुत ही ज़्यादा लंबा करता है, hair growth को स्टिमुलेट करता है, हेयर फॉलिकल को मजबूत बनाता है और ये बहुत ही ज़्यादा अच्छा होता है हमारे बालों के लिए और ये स्पेशली बालों को लंबा करने के लिए बहुत ही ज़्यादा यूज़ होता है। तो हम यहाँ पे डालेंगे four to five drops of rosemary oil. Friend, हम इसे ऑयल को लगाने से पहले हम इसे एक मिनट के लिए माइक्रोवेव में हीट कर देंगे। आप इस ऑयल को बना के रख भी सकते हैं, इसमें कोई हार्म नहीं है इसमें, क्योंकि ऐसी कोई चीज़ नहीं है जो कि ख़राब हो। तो हम इसको पहले माइक्रोवेव में हीट कर लेंगे। तो फ्रेंड, मैंने इसे एक मिनट तक माइक्रोवेव किया था ऑयल्स को सारे। अब हम इसमें डालेंगे, ये टोटली ऑप्शनल है, हम इसमें डालेंगे एक चम्मच दही। दही आप दो चम्मच भी डाल सकते हैं अपने बालों की लेंथ के अकॉर्डिंग। तो हम इसे अच्छे से मिक्स कर देंगे।
तो फ्रेंड, हम इस ऑयल को बालों की पहले जड़ों पे लगाएंगे, फिर हम लगाएंगे बालों की लेंथ पे, ताकि ये हमारे बालों में बहुत ही अच्छे से पेनिट्रेट हो जाए, हमारे बालों में अच्छे से लग जाए। फिर हम बालों पे बहुत ही अच्छे से मसाज करेंगे अपने फिंगर टिप से। फिर हम एक चौड़ी कंघी से कॉम्ब कर लेंगे। उसके बाद आप एक टाइट जूड़ा या चोटी बना लें।
फ्रेंड, कोकोनट ऑयल बालों को लंबा, घना और मजबूत करता है। साथ ही साथ इसमें ऐसे एसेंशियल फैटी एसिड्स होते हैं जो कि बालों को मुलायम करने के लिए और बालों में जो सॉफ्टनेस होती है वो उसको लॉक करता है। और जो सेकंड मैंने इसमें डाला था विटामिन ई। विटामिन ई भी बालों को बहुत ही ज़्यादा लंबा करता है, घना करता है और बालों को जो है मॉइस्चराइज करता है अगर आपके बाल बहुत ही ज़्यादा ड्राई हैं और फ्रीजी हैं। और थर्ड मैंने लिया था friend argan oil. Argan oil आपको 300, 400, 500 रुपये तक का आ जाएगा, पर जो ये ऑयल है ये बहुत ही कम क्वांटिटी में लगता है क्योंकि ये हमारे बालों में डीपली पेनिट्रेट होता है, बहुत अच्छे से स्प्रेड हो जाता है। अगर थोड़ा सा भी आप लेंगे ना तो आपके बालों में ईजिली स्प्रेड हो जाता है।
आप इसे चाहें तो सीरम की तरह यूज़ कर सकते हैं, जैसे कि आपने हेयर वॉश किया, उसके बाद आपने अपने बालों को टावल ड्राई किया, जब आपके बालों में से एक्सेस पानी निकल जाएगा उसके बाद आप थोड़ा सा ले अपने हाथ पे मसले और अपने बालों की लेंथ वाइज लगाएं। ये बहुत ही अच्छा काम करता है। ये उनके लिए होता है जिनके बाल बहुत ही ज़्यादा ड्राई हैं, फ्रिजी हैं और जिनके बाल कलरिंग से, स्ट्रेटनिंग से, स्मूथनिंग से या रिबॉन्डिंग से डैमेज हो चुके हैं, ये ऑयल उनके लिए है। तो आर्गन ऑयल बहुत ही ज़्यादा अच्छा होता है। और जो फोर्थ ऑयल मैंने लिया था ऑलिव ऑयल। ऑलिव ऑयल भी लाइट होता है, हमारे बालों को लंबा करता है, घना करता है और बहुत ही ज़्यादा मजबूत बनाता है हमारे बालों को। और फ्रेंड कैस्टर ऑयल, हम सभी को पता है कि कैस्टर ऑयल बालों को घना करने के लिए बहुत ही ज़्यादा अच्छा होता है। अगर आपके कहीं कहीं बाल पैचेस है, गंजापन है, तो आपके गंजा, अगर आप वहाँ पे सिर्फ कैस्टर ऑयल किसी भी ऑयल में, कोकोनट ऑयल में, आलमंड ऑयल में मिक्स करके लगाएंगे तो आपके जो बाल जहाँ पे नहीं हैं, बाल पैचेस हैं, गंजापन है, वहाँ पे भी आपके बाल आ जाएंगे, क्योंकि ये बहुत ही अच्छा काम करता है। मैंने लास्ट लिया था एसेंशियल ऑयल, वो मैंने लिया था इसमें rosemary essential oil. Rosemary essential oil की आपको फोर टू फाइव ड्रॉप्स डालनी है। अगर आपके पास रोजमेरी एसेंशियल ऑयल नहीं है तो आप नीम ऑयल डाल सकते हैं, आप कलौंजी ऑयल डाल सकते हैं, आप टी ट्री ऑयल डाल सकते हैं अगर आपकी स्कैल्प बहुत ज़्यादा ऑयली, इची या डैंड्रफ है आपके स्कैल्प पे। सो फ्रेंड, I hope मेरी आपको आज की वीडियो पसंद आई होगी कि बालों को हम लंबा, घना और मजबूत कैसे कर सकते हैं। और इस ऑयल को आप पाँच से छः महीने या एक साल तक भी स्टोर करके रख सकते हैं, क्योंकि ऐसा कुछ इसमें है नहीं जिससे कि चीज़ ख़राब हो जाए। बट मेक श्योर आपको जब भी लगाना हो आप अपने बालों की लेंथ के अकॉर्डिंग ले, एक से दो टेबल स्पून ले इस ऑयल को, और आप फिर अपने इसको माइक्रोवेव कर लें एक मिनट के लिए, और फिर उसके बाद आप इसमें एक से दो चम्मच दही डाल लें और अच्छे से मिक्स करके अपने बालों की लेंथ के अकॉर्डिंग लगाएं। और नेक्स्ट डे आप किसी भी माइल्ड शैम्पू से, आप बेबी शैम्पू ले सकते हैं, आप हर्बल शैम्पू ले सकते हैं, बट मेक श्योर आप जो भी शैम्पू यूज़ करें it should be sulphate free होना चाहिए, पैराबिन फ्री होना चाहिए और ज़्यादा उसमें हार्श केमिकल नहीं होने चाहिए। सो फ्रेंड, I hope मेरी आपको आज की वीडियो पसंद आई होगी कि बालों को लंबा, घना और मजबूत कैसे कर सकते हैं, साथ ही साथ बालों को हम चमकदार कैसे बना सकते हैं। सो फ्रेंड, ज़रूर ट्राई कीजिएगा और अगर वीडियो पसंद आई है तो don't forget to like this video, subscribe my channel and press the bell icon so that you never miss my new uploads. So मैं आपसे मिलती हूँ किसी नई होम रेमेडी, नए डी आई वाई या नए किसी स्किन केयर के साथ। Till then bye bye and stay healthy, stay beautiful. Bye bye.